हेलो फ्रेंड्स, आज आपके साथ मैं snake plant के ऊपर कुछ बातें शेयर करने वाली हूँ। तो मेरे पास तो ऐसे बहुत कमेंट आते हैं मेरे snake plant के ऊपर कि मैं किस तरह से क्या करती हूँ। ऐसे कुछ फ्रेंड्स होते हैं जिनके पास snake plant है, वो लगाए हैं लेकिन वो गल जाता है, ग्रो नहीं होता है। और कुछ ऐसे फ्रेंड्स होते हैं जो कहते हैं, उनकी शिकायत रहती है कि प्लांट्स तो लगाए हैं, प्लांट्स है लेकिन आ, आ, मतलब कि बेबी प्लांट्स नहीं निकल रहे हैं, उसका ग्रोथ अच्छे से नहीं हो रहा है। तो ऐसे कमेंट आते हैं कि मेरे पास आ, ऐसा कुछ मैं बताऊँ कि फास्ट इसके ग्रोथ हो आ, मतलब आ, बहुत जल्दी इसका ग्रोथ हो जाए, फास्ट ग्रोथ कैसे हो, मतलब इस प्लांट की हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये बात आपको याद रखना है कि गार्डनिंग में जल्दबाजी नहीं करनी है, पेशेंस रखना है। आप प्लांट्स लाइए, उसे अच्छे से पॉटिंग मिक्स रेडी करके लगाइए, थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना है, उसको टाइम देना है, वो अच्छे से आ, मतलब ग्रो हो जाए। उसके बाद अगर आप ठीक से पॉटिंग मिक्स रेडी करके लगाएँगे ना, तो ये ज़रूर बेबी प्लांट्स ये प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। हमारी कुछ गलती रह जाती है जिसके कारण प्लांट ठीक से ग्रो नहीं होता है, कुछ प्रॉब्लम होता है। अगर हम केयर करेंगे ना, वो कहते हैं ना कि फ्रेंड्स, अगर हमारा काम अच्छा होता है ना तो फल की हमें कोई मतलब कि आशा नहीं करनी है। अगर हमारा काम अच्छा होगा ना तो फल हमको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। मुझे बहुत पेशेंस रखना होता है, मैं बहुत पेशेंस रखती हूँ। एक्चुअली जिनको ना प्लांट से प्यार होगा ना, प्यार रहता है, वो कभी नहीं सोचते हैं कि प्लांट्स हम लाए जल्दी से ये ग्रोथ करे, बहुत सारा फूल मिले, फल मिले। वो पेशेंस रखते हैं, ठीक है। ये देखिए, मैं आपको दिखाती जाती हूँ मेरे सारे प्लांट जितने पॉट्स मैंने रेडी किया है, और साथ में आपको बताती हूँ कि आप किस तरह से पॉटिंग मिक्स रेडी करेंगे, ड्रेनेज सिस्टम रेडी करेंगे, कैसे आपको पूरा क्या करना है साल भर, ठीक है। तो ये देखिए, हर तरह की पॉट पे ना आप इसे लगा सकते हैं। मैं मिट्टी के पॉट में लगाई, मैं प्लास्टिक के कोल्ड ड्रिंक के जो बॉटल होते हैं ना उसको कट करके मैं लगाई, सेरेमिक पॉट में लगाई, पेंट के डिब्बे में लगाई, और मैंने इंडोर भी रखा है, आउटडोर भी रखा है, खुले आसमान के नीचे भी ये प्लांट्स रखा है। मतलब कि हर तरह की पॉट में भी ये ग्रो होता है, और चाहे आप इंडोर रखिए, आप आउटडोर रखिए, ये बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करता है। इसे ज़्यादा पानी खाद की ज़रूरत है नहीं, बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है, हार्डी प्लांट है, ठीक है। ये देखिए, प्लांट को लगाने के बाद ये कैसे ग्रोथ करता है। एक प्लांट लगाएंगे, ठीक है, चाहे ग्रीन कलर के हो, ऐसे वेरीगेटेड हो, तो प्लांट लगाने के बाद ना इस तरह से इसके नीचे से ना राइजोम चलता है हॉरिजॉन्टली, और फिर मिट्टी के ऊपर से ना ये और नए प्लांट्स निकलते हैं। तो उसको बीच में से ना राइजोम को कट करके हम डिवाइड करके ना लगा सकते हैं, ठीक है। और लीव्स को भी कट करके हम लगा सकते हैं, ये अच्छे से ग्रोथ करता है। मैंने हर तरह से रेडी मतलब ग्रो किया है, लेकिन येलो बॉर्डर वाला अगर आप लीव्स को कट करके लगाएंगे ना तो जो नए प्लांट निकलेगा ऐसे ग्रीन कलर के निकलेगा, येलो बॉर्डर वाला नहीं निकलेगा। अगर आपको चाहिए कि येलो बॉर्डर वाला जैसा ही प्लांट चाहिए तो रूट्स के साथ आपको आ, इसे लगाना है, ठीक है। और मैंने ना इसके जो राइजोम में दिखाई नीचे से वो वो छोटा सा एक कट करके भी मैं लगाई थी, वो भी बहुत अच्छी तरह से ग्रो किया है और येलो बॉर्डर वाला जैसे ही निकले हैं। ये वाला मेरा सबसे पुराना प्लांट है, बहुत साल हो चुका है और कितना डार्क कलर के है आप देख सकते हैं। ये देखिए जो नए प्लांट निकलते हैं ना, नए लिप्स इस तरह से लाइट कलर के होते हैं। जितना पुराना होता है ना, मेच्योर होता है और उसका कलर बहुत डीप होने लगता है। और जितना पुराना होता है ना प्लांट, तभी ये फूल प्रोड्यूस करता है। मेरे प्लांट में भी फूल खिलता है, मैंने शेयर भी किया है मेरे कुछ वीडियो में। ये दो प्लांटर मेरा सबसे पुराना है और ये ग्रीन कलर के प्लांट में लगाई थी। और इसका तो मतलब बेनिफिट्स बहुत है। ये 24 फोर आवर्स ये ऑक्सीजन रिलीज़ करता है। इसे mother in law mother in law tongue कहते हैं, Sanseveria, snake plant, ऐसे कुछ नाम इनके हैं, ठीक है। और ये वाला देखिए, यहाँ पे भी है मेरे प्लांट्स। तो आप देखते जाइए कि कितने पॉट्स मैंने रेडी किया है और सारे पॉट में कितने ज़्यादा करके प्लांट है। ये देखिए, ये और एक टाइप के है और ये मेरी माँ से मुझे मिला था। एक प्लांट लगाई थी, अब ये तीन चार महीना हुआ है और बेबी प्लांट निकल है इसमें, ठीक है। तो मार्च के महीने में मैं लगाई थी, ठीक है। और अब जाके इसके बेबी प्लांट वो निकले हैं। लगाने के बाद मुझे जल्दी से मुझे मिल गया था बेबी प्लांट। और ये देखिए, ये वाला जो राइजोम है ना, छोटा सा एक उंगली की जैसा, मतलब उतना ही लंबा मैंने लगाई थी। और ये देखिए, और दोनों साइड से ना इसके बेबी प्लांट नए शूट्स निकले हैं, मतलब दो प्लांट निकले हैं। जैसे किसी प्लांट को हम ऊपर से कट करते हैं, दो तीन ब्रांच निकलते हैं ना, तो राइजोम को कट करके मैं लगाई तो ऐसे दो प्लांट निकले हैं और वो बिल्कुल येलो बॉर्डर वाला ही जैसा मतलब निकले। ये मेरा एकदम फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस ऐसे हुआ है। तो मैं एक्सपीरियंस करती रहती हूँ और एक से दो, दो से चार, इस तरह से एक एक करते करते मेरे पास इतने सारे हो गए हैं। और जैसे मैं ग्रीन कलर के दिखाई ना, लॉन्ग लीव वाला प्लांट, तो ये ना उसी तरह मतलब दिखता है, लेकिन ये डॉफ है, मतलब कि छोटे होते हैं ऐसे ही। तो बाहर भी मैंने रखा है, आ, मतलब ये ज़मीन में लगाए हैं। और यहाँ पे देखिए मेरे परसिलिन पोर्चुलाका में कितने सुंदर से फूल खिले हैं, ये देखिए। तो आ, ये प्लांट को ना मैं जब लगाई, आ, मतलब जब भी मैं लगाती हूँ, ठीक है, पॉटी मिक्स रेडी करती हूँ, उसमें आ, मैं एक पार्ट मिट्टी और एक पार्ट मैं खाद, साथ में थोड़ा सा मैं सैंड यूज़ करती हूँ, ठीक है। और जो खाद मेरा रहता है ना, किचन वेस्ट कॉम्पोस्ट और गोबर की खाद, सड़ी हुई गोबर की खाद में मिलाती हूँ। कभी कभी नीम केक मिलाती हूँ और नहीं, नीम केक ना मिलाने से भी होता है। और ये देखिए, ये एक पॉट मेरा टूट गया था डॉ वैरायटी के जो प्लांट है, तो उसको मैंने ऐसे ही ज़मीन में रास्ते के साइड पे मैंने लगा दिया। और ये पेंट के डिब्बे में लगा हुआ मेरा प्लांट है, एक प्लांट लगाई थी, ये देखिए, और इसमें भी कितने सारे प्लांट निकल आए हैं। मैं जब भी प्लांट लगाती हूँ snake plant, मेरे पास हमेशा ये बहुत सारे बेबी प्लांट मुझे देता है, आ, मुझे मिलता है, ठीक है।
ये देखिए, अब टेरेस गार्डन में भी ये देखिए मेरे दो प्लांट है और खुले आसमान के नीचे बिल्कुल रहता है, कोई ग्रीन नेट मेरे टेरेस गार्डन में है नहीं। तो इतनी गर्मी में भी मैंने ऐसे ही रखा था, कोई प्रॉब्लम होता नहीं है। तो आप बाहर भी रख सकते हैं, इंडोर में भी रख सकते हैं, ठीक है। लेकिन इंडोर में अगर रखते हैं ना तो आपको ना हफ्ते में या दस दिन में एक बार ज़रूर आपको कुछ टाइम के लिए धूप दिखाना है। तो एक बार लास्ट में आपको मेरे एंट्रेंस के सामने जो भी प्लांट्स लगाया मतलब रखा है दिखाऊँगी। और ये कुछ प्लांटर को ना मैं इंडोर रखती हूँ, तो धूप दिखाने के लिए मैंने बाहर रखा है। तो ऐसा मेहनत थोड़ा करना पड़ता है, ठीक है। इंडोर लेके जाती हूँ, बीच बीच में मैं बाहर रखती हूँ ताकि इसको धूप मिले। और गर्मी के टाइम ना मैं इसे रोज़ इसके लिप्स को शावर करवा देती हूँ और मिट्टी में चेक करके पानी देती हूँ, क्योंकि इसे बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत है नहीं। और साल में दो बार मैं खाद देती हूँ, सॉलिड खाद, किचन वेस्ट या फिर गोबर की खाद ये देती हूँ। और विंटर में कभी-कभी इसमें मस्टर्ड के लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ और रेनी सीजन में सिर्फ बारिश का ही पानी देती हूँ। और लिप्स को कभी-कभी मैं एक कपड़ा लेके ना क्लीन करती हूँ। तो ऐसा ही मेरा क्या रहता है पूरा साल भर, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो, मेरा ये snake plant अच्छा लगा फ्रेंड्स, तो लाइक करना, शेयर करना और जो नए हैं मेरे चैनल में प्लीज़ सब्सक्राइब करना। और दूर से देखिए ऐसा लगता है। तो जो मैंने एकदम सामने चार पॉट रखा है, बाद में थोड़ा साइड कर दूँगी, ऐसे वीडियो बनाने के लिए ऐसे सामने रखा है। Okay friends, bye.